Subscribe to our channel and press the bell icon.
अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात। ये आठवीं जमात के आठवीं कविता जिसे pakhrache magne, इसके पहले वीडियो में आप तमाम का स्वागत है। उम्मीद है आपको पहला वीडियो पसंद आया होगा। हमारे वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं pakhrache magne। इसे लिखा है प्रेमचंद अहिरराव ने। प्रेमचंद्र अहिरराव एकोणावीसशे चौऱ्याहत्तर प्रसिद्ध कवी, विविध मासिके, दैनिक नियतालिके यातून काव्यलेखन व सदर लेखन, पर्यावरण संवर्धनासाठी अनेक उपक्रमात सहभाग, त्यांची शिवगाथा व शंभूगाथा ही पुस्तके प्रशात प्रकाशित आहेत। आजच्या तंत्रज्ञानाच्या युगात मानव स्वतःच्या सुखसोयीसाठी सृष्टीचे स्वैरपणे वापर करू लागला आहे। कळत नकळत केलेल्या या गोष्टीमुळे सजीव सृष्टीतील वृक्ष, प्राणी यांच्या यांच्याही अस्तित्वाला धोका पोहोचला आहे। स्वतःच्या प्रगतीबरोबरच प्राणीमित्रांच्या जीवनाचे संरक्षण करण्याविषयीचे मागणे पाखरांच्या माध्यमातून कवीने या कविती कवितेतून व्यक्त केलेले आहे। प्रस्तुत कविता किशोर एप्रिल दोन हजार अठरा या मासिकातून घेतली आहे। pakhrache magne ये जो कविता है ये प्रेमचंद अहिरराव ने लिखी है। ये बहुत ही मशहूर कवि है। इन्होंने बहुत सारे मासिक में, दैनिक में, नियतालिक में काव्य लेखन किया है। ये पर्यावरण संवर्धन के लिए भी इन्होंने सहभाग किया था। इनकी दो बहुत ही मशहूर पुस्तक है, किताब है, शिवगाथा और शंभूगाथा। वो कहते हैं कि आज की जो टेक्नोलॉजी का दौर है, इसमें इंसान ने ख़ुद के सुई सोई सुविधा के लिए क्या किया है, सृष्टि का बहुत ही बुरी तरह इस्तेमाल किया है और जा जाने अनजाने उसे बहुत नुकसान पहुंचाया है, जिसमें झाड़, प्राणी इसकी अस्तित्व को धोखा हो गया है, यानी उसके वजूद ख़तरे में है। अब इसके ख़ुद की तरक्की के लिए उसने क्या किया है, प्राणी मित्र का और जीवन का जो संरक्षण करना था उसको नहीं किया। इसीलिए जो परिंदे हैं, पाखरे हैं, उनको यहाँ पर उसकी बात को यहाँ पर पेश करने की आ, कोशिश की गई है। चलिए इसके वाचन करते हैं और उसके बाद में ऐसे समझने की कोशिश करेंगे। करुणा असू दे सदैव माणसा, करुणा असू दे सदैव माणसा, तुझ्या हृदयात आमची। करुणा असू दे सदैव माणसा, तुझ्या हृदयात आमची, तुझ्याच हा तुझ्याच हातात आहे रे माणसा, दोरी आमच्या आयुष्याची।
करुणा असू दे सदैव माणसा तुझ्या हृदयात आमची, तुझ्याच हातात आहे रे माणसा दोरी आमच्या आयुष्याची. घरे मनासारखी बांधशील तू तुझ्यासाठी राहायला, घरे मनासारखी बांधशील तू तुझ्यासाठी राहायला. एक झाड लाव अंगणात आम्हाला रे विश्रांती घ्यायला. एक झाड लाव अंगणात आम्हाला रे विश्रांती घ्यायला. भव्य धरणे उभारशील तू, भव्य धरणे उभारशील तू पाणी तुला वापरायला. भव्य धरणे उभारशील तू पाणी तुला वापरायला. ठेव छतावरही थोडे पाणी आम्हाला रे प्यायला. ठेव छतावरही थोडे पाणी आम्हाला रे आम्हाला रे प्यायला. फुलांची बाग फुलवशील तू, फुलांची बाग फुलवशील तू चिमुकल्यांना खेळायला. फुलांची बाग फुग फुलविलशू फुल फुलवशील तू चिमुकल्यांना खेळायला. वृक्षवेलींना सजव कमानी आम्हाला रे झुलायला. कर्कश गाणी ऐकशील तू, कर्कश गाणी ऐकशील तू मनोरंजन करायला. कर्कश गाणी ऐकशील तू मनोरंजन करायला. आनंद आमचा जपून ठेव आम्हाला रे किलबिलायला. प्राण आमच्या वाचव वाचवशील तू, प्राण आमचा वाचवशील तू मनात ठेवून भूतदयेला. प्राण आमचा वाचवशील तू मनात ठेवून भूतदयेला. नाहीतर येतील अश्रू डोळ्यात आम्हाला रे पाहायला. अभी जो कविता है, ये कविता के हम कुछ शब्दार्थ देखेंगे, फिर उसके बाद में उसका भावार्थ देखेंगे। ये सदैव यानी नेहमी, करुणा किसे कहते हैं? करुणा यानी दया। सदैव नेहमी, आयुष्याची आयुष्याची दोरी यानी आयुष्याची मरमा मर्यादा। कर्कश आवाज कानांना सहज न सा होणारा आवाज, सहन न होणारा आवाज। भूतदया प्राणी मित्रावर प्रा प्राणी मात्रावर प्रेम असणारा। विश्रांती घेणे म्हणजे आराम करणे। भव्य मोठी प्रचंड, उभारशील बांधशील, छत घराची गच्ची, चिमुकल्यांना लहान मुलाबाळांना, वृक्ष आणि झाडे, वेली लता, कर्कश कर्णकटू आवाज कानांना त्रास देणारा आवाज, प्राण जीव, अश्रू आंसू आसवे। एक बार फिर से इसे पढ़ेंगे और फिर इसके भावार्थ को समझेंगे। करुणा असू दे, करुणा असू दे सदैव माणसा, तुझ्या हृदयात आमची, तुझ्याच हातात आहे रे माणसा दोरी आमच्या आयुष्याची। अब इसमें क, क, कवि क्या कह रहे हैं, पाखराचे माणसाकडे क, कळकळीची विनंती आहे। पाखरे म्हणतात, हे माणसा तुझ्या मनात आमच्याविषयी कायम नेहमी काय असू असू दे, कायम तरी दया असू दे। आमचे जीवनभर तुझ्यावर अवलंबून आहे, तूच आमचा प्राणदाता आहे, आमचे आयुष्य तुझ्या हातात आहे। यानी यहाँ पर दया के प्रेम के भाव रखने की पक्षी क्या कर रहे हैं, पाखरे विनंती कर रहे हैं, दरख्वास्त कर रहे हैं। घरे माणसासारखी बांधशील तू, घरे मनासारखी बांधशील तू, तुझ्यासाठी राहायला एक झाड लाव अंगणात, आम्हाला रे विश्रांती घ्यायला। अब इसमें क्या कहता है, घरे मनासारखी बांधशील तू, यानी इसमें कवि कह रहा है कि मानुस क्या करता है, खुद के लिए स्वतःसाठी राहण्यासाठी मनपसंत घर बांधता है वो। पण त्याचवेळी एक लक्षात असू दे की आम्हाला यानी पाखरायला एक झाड अंगणात लावायला हवा, विश्रांती घ्यायला यानी आराम करने के लिए। भव्य धरणे उभारशील तू पाणी तुला वापरायला, ठेव छतावरही थोडे पाणी आम्हाला रे प्यायला। अब इसमें क्या कहता है कि ए मानसा, तू पानी पीने के लिए बड़े बड़े धरन बनाता है और तो तेरी प्यास तो बहुत छोटी है, तेरी प्यास तो बुझ जाती है, लेकिन हम प्यासे रह जाते हैं, तो छत पर थोड़ा सा पानी रख दे ताकि हम पी सकें। फुलांची बाग फुलवशील तू चिमुकल्यांना खेळायला, वृक्षवेलींनी सजव कमानी आम्हाला रे झुलायला। अब यहाँ क्या कहता है कि तू मानुस को कहता है कि तू फूल के बाग लगा लगाएगा ताकि तेरे बच्चे खेल सकें, तो उस बाग के साथ साथ तू क्या कर, एक बेल भी लगा दे, उसकी कमान लगा दे, ताकि हाँ ताकि परिंदे यानी पक्षी वहाँ पर आकर झूल सके, गाना गा सके। कर्कश गाणी ऐकशील तू मनोरंजन करायला, आनंद आमचा जपून ठेव आम्हाला रे किलबिलायला। अब यहाँ पर क्या कहता है कि पक्षी मनोरंजन करते हैं, लेकिन इंसान क्या करता है, मानुस कर्कश गाने सुनते रहता है, कान को तकलीफ़ देने वाली, लेकिन पक्षियों की जो बहुत ही किलबिलाहट है, चहचहाहट है, अच्छी आवाज़ है, उसे नहीं सुनता, तो उसको उस आनंद के लिए भी अपने दिल में थोड़ी जगह रख, ऐसा कवि से विनंती की गई है। प्राण आमचा वाचवशील तू मनात ठेवून भूतदयेला, नाही तर येतील अश्रू डोळ्यात आम्हाला रे पहायला। अब यहाँ क्या कहता है, यहाँ पर वो पक्षी की तरफ से विनंती है कि ए मानव, हे मानव, मनात भूतदयेला जागून तू आमचा प्राण वाचव। यानी दिल में दया रख और हमारा, हमारे प्राण यानी हमारी ज़िंदगी को बचा। आमचे रक्षण कर, हमारी हिफाजत कर। जर तू आमचे जीव वाचा वाचवला नाहीस तर आम्हाला पाहण्यासाठी तुझ्या डोळ्यात अश्रू येतील, तू रडशील। यानी अगर तू हमें नहीं बचाएगा तो तेरे आँखों में आंसू आ जाएंगे और तू रोएगा लेकिन हमें देख नहीं पाएगा। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगले वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।